हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले News है
meta की, तो meta ने बैन कर दिया है रशियन मीडिया को अपने सारे प्लेटफॉर्म से ग्लोबली। यहाँ पे एड्स भी ब्लॉक करी गई है और उनकी रीच भी रोकी गई है। ऑल्दो जो रशियन मीडिया है वो किसी न किसी तरीके से अपने आप को पब्लिश तो कर ही पा रही है। मतलब सिंपल सी बात यह है कि meta वाले चाहते हैं कि भाई ये रशिया यूक्रेन वॉर चल रही है, इसके अंदर रशिया अपना पॉइंट ऑफ व्यू ना रख पाए। अब यहाँ पे जो एलॉन मस्क के सपोर्टर है, फ्रीडम ऑफ स्पीच के सपोर्टर है, वो कहेंगे भाई this is not right, but कई लोग कहेंगे भाई ठीक है ना बताए क्या जा रहा है। अगर हम zara की बात करके चले तो उन्होंने प्री ओन्ड प्लेटफॉर्म निकाल दिया है। बेसिकली सेकंड हैंड कपड़े वहां पे बिकेंगे, पहले उनको बाहर निकाला गया है। घूम फिर के इंडिया के अंदर भी एक कल्चर निकलता हुआ दिखाई देगा। आप ये कह सकते हो कि इंडिया के अंदर शायद प्री ओन्ड उस लेवल का नहीं रहेगा। मुझे याद है हमारा एक क्लाइंट था, उसका प्री ओन्ड का काम था, इंडियन था, वो लग्जरी आइटम्स बेचा करता था। मतलब एक लाख रुपए का बैग हो गया, गुच्ची का कुछ हो गया, अरमानी का कुछ हो गया, पराडा का कुछ हो गया। बट प्री ओन्ड ये होता था भाई, वो लाइक न्यू ही होता था, बंदे बस लेते थे, बस दिखावे के लिए थोड़े टाइम रखते थे, उसके बाद में वो बेच देते थे। तो क्या आपके पास ऐसी कुछ चीज़ें पड़ी है जिसको आप प्री ओन्ड मार्केट में बेचना चाहोगे? मेरे पास बहुत कुछ पड़ा है यार, मेरी भी मेरे को बहुत सुनाती कि इतना कुछ इकट्ठा कर रखा तुमने, इससे बढ़िया तो उसको कहीं पे बेच दो। ऑल्दो मैं बेचूंगा नहीं, पर ये भी एक ऑप्शन क्रिएट हो रहा है बहुत सारे लोगों के लिए। अगर हम मार्क क्यूबन की बात करके चले तो भाई वो फॉक्स News या फिर एक्स को खरीदने के अंदर इंटरेस्टेड है। उन्होंने क्लियर कट बोला है कि भाई ठीक है एलॉन मस्क एक्स को नहीं बेचेंगे तो, तो वो मैं ले नहीं सकता, बट उनका एक ड्रीम है फॉक्स News को खरीदने का, जिसकी वैल्यू पंद्रह से बीस बिलियन डॉलर के बीच में हो सकती है। ऑल्दो इतना पैसा उनके पास अभी है नहीं कैश के फॉर्म में, बट उनका वो सपना है। बाकी अगर Apple की बात करके चले तो भाई एफ डी ए अप्रूवल मिल गया है स्लीप एपनिया एंड वॉच। ये बहुत बड़ी चीज़ है मेरे हिसाब से यार। Apple के लिए दो बड़े एफ डी ए अप्रूवल आए हैं पिछले कुछ टाइम के अंदर। मुझे नहीं पता इसका हाइप क्यों नहीं बनाया जा रहा। सबसे पहले हियरिंग एड को रिप्लेस कर रहे हैं उनके जो एयरपॉड प्रो है, मतलब म्यूजिक भी सुन सकता है बंदा और जिसको हियरिंग एड की जरूरत है वो भी काम हो सकता है एक ही डिवाइस से, और वो आपको ओवर the counter मिल जाएगी, जो कि एक अगेन बहुत बड़ी चीज़ है। दूसरा स्लीप एपनिया, जो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। अगर आप लथार्जिक रहते हो, थके रहते हो, रात को नींद पूरी नहीं होती है, या फिर रात को सोते हो ऐसा लगता है सुबह उठ के भाई थकान है, पूरे दिन भर थकान है, और कॉन्स्टेंटली आप ऐसा रह रहे हो, तो हो सकता है आपको स्लीप एपनिया हो। यहाँ पे एक कंडीशन और लगा रहा हूँ, आप रात को खराटे मारते हो तो, तो बेसिकली स्लीप एपनिया एक कंडीशन है जहाँ पे आपको रात को सांस ढंग से नहीं आती है। मैक्सिमम जितने भी लोगों को स्लीप एपनिया होता है उनको पता ही नहीं होता कि उनको स्लीप एपनिया है जब तक वो कंडीशन वर्स नहीं हो जाती। अब यहाँ पे बस आपको घड़ी पहननी है, सीरीज नाइन, टेन या अल्ट्रा टू में से कुछ भी हो, दस रात तक पहननी है, तीस दिन के अंदर आपको बता देगा कि भाई पोटेंशियल रिस्क है स्लीप एपनिया का या फिर नहीं। This is brilliant, मतलब बहुत बड़ी बिजनेस बन सकते हैं यहाँ से। बाकी पर्सनली मैं तो ग्लूकोमीटर चाहता हूँ भाई, जल्दी से वॉच में ग्लूकोमीटर आए, फिर होगी दुनिया असली वाली ट्रांसफॉर्म। बाकी Microsoft की बात करके चले तो साठ बिलियन डॉलर का बाय बैक उन्होंने अनाउंस कर दिया है, डिविडेंड को भी दस परसेंट डिक्लेयर किया गया है। तो मेरे हिसाब से उनके पास पैसा अच्छा खासा इकट्ठा हो गया है। उनको लगता है कि भाई अभी कुछ बड़ा अनाउंसमेंट करने से पहले अपने शेयर्स को बाय बैक करा जाए।
उसके बाद में फिर कुछ बड़ी अनाउंसमेंट करी जाए ताकि और ज़्यादा वैल्यू बने कंपनी की। बाकी oracle के सी ई ओ दुनिया के सेकंड अमीर बंदे बन गए हैं। उन्होंने बोला है कि आने वाले टाइम में जो ए आई है ना वो हमको हर चीज़ को ट्रैक करता हुआ दिखाई देगा, और ये तो भाई इनएविटेबल है, मान के चलो। जो स्मार्ट लाइट, स्मार्ट पर्दे, स्मार्ट डिवाइसेस, फ़ोन के अंदर स्मार्ट फीचर्स, टी वी के अंदर स्मार्ट फीचर्स, आजकल फ्रिज में भी आने लग गए हैं। तो हर जगह पे कहीं ना कहीं आई ओ टी जो आने लग गया है ना, इसकी वजह से इसके ऊपर की जो भी लेयर होगी उसके पास में एक अनफेयर एडवांटेज होने ही वाली है। अब प्रॉब्लम ये है ना, देखो ए आई एक बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है, बट ए आई की ट्रेनिंग ही सबसे बड़ी है। अगर मैं उसको ए आई को ट्रेन करूंगा तो जो भी मेरी बायसनेस होगी वो ए आई के पास चली जाएगी। जैसे अभी यू एस के पुलिस डेटा का यूज करने का प्लान करा जा रहा है ए आई के लिए, तो भाई अगर उस डेटा को देखा जाए तो पूरा कंप्लीटली बायस होगा वो। अगर वो बायस है तो कितना नुकसान हो सकता है। बाकी oracle के सी ई ओ की बात करके चले तो भाई उनकी जो नेटवर्थ है वो दो सौ छह बिलियन डॉलर पे पहुंच गई है। जेफ बेजोस से आगे निकल गए हैं जो कि दो सौ तीन बिलियन डॉलर पे थे। एलॉन मस्क बहुत आगे है, दो सौ इक्यावन बिलियन डॉलर के ऊपर है अगर देखा जाए तो। बाकी oracle के शेयर बीस परसेंट इसी महीने बढ़ते हुए दिखाई दिए है और बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है oracle. इसका रीज़न यही कहा जा रहा है कि ए आई एक बूम लेके आ रहा है और oracle उसके ऊपर राइड करता हुआ दिखाई देगा। बाकी amazon अपनी ए आई चिप्स को Intel से बनवा रहा है। मेरे लिए शॉकर था, मुझे उम्मीद थी किसी और से बनाएगा, स्नैपड्रैगन टेक वेक के अराउंड कुछ करेगा, बट Intel के साथ कर रहे हैं। इस चक्कर में Intel की शेयर प्राइसेस भी बढ़ते हुए दिखाई दिए है और अच्छी चीज़ है, अगर अच्छी ए आई डिवाइसेस बना पाते हैं तो Intel का रिवाइवल आ सकता है। अगर हम Mr.Beast की बात करके चले तो उन्होंने नया प्रोडक्ट लॉन्च किया है लंचली। तो मार्केट में उनका कॉम्पिटिटर है लंचेबल्स, जो किड्स को टारगेट करते हैं और उनकी लंच मार्केट को टारगेट करते हैं। तो इनका जो प्रोडक्ट है उसके अंदर आपको फीस्टेबल भी मिलेगा और प्राइम बेवरेजेस भी मिलेगी। तो basically Mister Beast, Logan Paul, K S I सबके सब आपस में कोलैबोरेट करके एक ही प्रोडक्ट निकाल रहे हैं और अपने सारे के सारे प्रोडक्ट्स और अपने प्रोडक्ट्स को उस डब्बे के अंदर लंच के अंदर बेचेंगे। अब कह रहे हैं कि भाई हेल्दी है, हेल्दियर ऑप्शंस है वगैरह वगैरह। बाकी पता नहीं यार भाई, हेल्दी तो मुझे स्कूल वाले टाइम पे दाल रोटी टाइप की चीज़ें समझ में आती थी। आजकल ट्रेंड ऐसा हो गया स्कूल के अंदर लोग पिज्ज़ा लेके जा रहे हैं, पता नहीं क्या क्या लेके जा रहे हैं। अगर हम टॉरेंट पावर की बात करके चले तो भाई उन्होंने sixty four thousand crore rupees invest करने का प्लान किया है रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर के अंदर, जो कि एक अच्छी चीज़ है। दो हज़ार तीस तक का ये टारगेट है, दो हज़ार तीस तक का इनका टारगेट है। दस गीगावाट का इंस्टॉल्ड रिन्यूएबल एनर्जी बनानी है इनको। अभी एक ग्रीन हाइड्रोजन की तरफ भी जाने का प्लान कर रहे हैं और साथ में ग्रीन अमोनिया प्रोडक्शन की भी बात कर रहे हैं। बाकी कल जो हमारी वर्कशॉप हुई थी स्टैटिक के फाउंडर्स के साथ में, उन्होंने एक बढ़िया बात बताई कि भाई hydrogen is negative energy fuel, मतलब उसको बनाने में जितनी एनर्जी निकलती है, मतलब उनको मतलब उसको बनाने में जितनी एनर्जी लगती है उससे कम में एनर्जी उससे कम वो एनर्जी देता है, कहीं ना कहीं नेगेटिव है। तो कमिंग संडे आने वाली है वो वीडियो, बहुत मज़ा आएगा आपको, नई नई चीज़ें सीखने को मिलेगी। और जो लोग आए थे ऑफलाइन के अंदर अपना एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में डाल देना।
कैसा रहा आपका, मज़ा आया या फिर नहीं आया। बाकी टपरवेयर की बात करके चले तो भाई वो बैंक्रप्सी के लिए फाइल कर रहा है। कोविड के टाइम पे वो बढ़ता हुआ दिखाई दिया था क्योंकि भाई होम कुकिंग शुरू हो गई थी, बहुत सारा सामान बच रहा था, बट उसके बाद में वो कंपनी स्ट्रगल करती हुई दिखाई दी है। वन ऑफ the reason ये है कंपटीशन बहुत है यार इसके अंदर। टपरवेयर टपरवेयर हुआ करता था बट अभी ऑल्टरनेटिव्स बहुत सारे हो गए हैं। अगर हम सी ए I T की बात करके चले तो उन्होंने बैंक्स को बुलाया कि भाई कैशबैक बंद कर दो ई कॉमर्स प्लेयर के लिए, <laughs> भाई पूरा पूरा ई कॉमर्स का धंधा ही मर जाएगा, क्योंकि ऑफलाइन से सस्ता मिलता है आज के टाइम पे ऑनलाइन। ऑफलाइन जाओ, मार्केट सर्वे करके आओ, समझ के आओ, उसके बाद में आप ऑनलाइन ऑर्डर कर लो, सेल वेल के अंदर कर लो, कार्ड लगा के डिस्काउंट ले लो, ज़्यादा ही सस्ता पड़ता है। बट मेरे लिए एक्सपीरियंस था, सैमसंग का मैंने नया फ़ोन लिया था, वो भाई मुझे ऑनलाइन से सस्ता मिला ऑफलाइन के अंदर। बाकी मुझे नहीं लगता बैंक्स मानेंगे सी ए I T की बात। अगर हम रैपिडो की बात करके चले तो भाई वो ऑल इलेक्ट्रिक बाइक और टैक्सी फ्लीट के अंदर ट्रांसफर करने का प्लान कर रहे हैं। रैपिडो बेंगलुरु के अंदर अपने थ्री व्हीलर ऑटोज भी निकालने का प्लान कर रहा है। बाकी दिल्ली की बात करके चले तो दिल्ली की जो नई ई वी पॉलिसी है उसके हिसाब से जो बाइक टैक्सीज है उसका इलेक्ट्रिफिकेशन हो जाना चाहिए दो हज़ार तीस तक। कैब्स के लिए भी ऐसे ही टारगेट रखे गए हैं। बाकी Byjus की बात करके चले तो amazon और vodafone idea ने उनकी सर्विसेज को सस्पेंड कर दिया है। रिपोर्ट्स ये कह रही है A W S की उन्होंने पेमेंट ही नहीं दी है, vodafone idea की भी पेमेंट नहीं दी थी, इसके चक्कर में सर्विस कट दी गई है। कंपनी का कहना है कि भाई ये सब झूठी बातें हैं, हमारी सर्विसेज सब कुछ चल रही है, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। तो अगर आपकी जान पहचान में कोई Byjus का स्टूडेंट है या Byjus वाला है तो कमेंट सेक्शन में ईमानदारी से बताना कि भाई सही में क्या सर्विसेज हॉल्ट है या फिर नहीं है। अगर हॉल्ट है तो फिर समझ में आ गया झूठ कौन बोल रहा है, अगर हॉल्ट नहीं है तो समझ में आ गया क्या कोई इनके अराउंड झूठ प्लांट कर रहा है, क्योंकि मेरे को भी फैक्ट ही नहीं पता कि एक्चुअली क्या हुआ है। जो हुआ है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। बाकी कई लोग क्रिटिसाइज तो करते हैं कि Byjus की ऐप थोड़ी सी स्लो है, उस लेवल का एक्सपीरियंस नहीं है। अगर हम ओला इलेक्ट्रिक की बात करके चले तो एबिटा ब्रेक इवन होता हुआ दिखाई दे सकता है दो हज़ार सत्ताईस के अंदर, जो कि बहुत दूर है। उसके बाद पता लगेगा कहानी क्या है कि एक्चुअली प्रॉफिट अर्न भी करेंगे या फिर नहीं करेंगे, क्योंकि टाइम बहुत बलवान होता है और टाइम से ही सारे झूठ पकड़े जाते हैं। अगर इंडिया की ए आई स्टार्टअप क्योर ए आई की बात करके चले तो उन्होंने सिक्सटी मिलियन डॉलर रेस करे हैं और ये बड़ी चीज़ है। ये कंपनी करती क्या है, एक्सरेज, सी टी स्कैन्स और एम आर आई के अंदर एनॉमलीज निकाल देती है। अगर उसको लगता है कहीं पे कोई प्रॉब्लम है तो उसको सॉल्व करने की तरफ जाती है। बाकी दिल्ली हाई कोर्ट ने Ashneer Grover को अलाउ कर दिया है ट्रेवल करने के लिए ओवरसीज। खुश हो गए बहुत ज़्यादा देखा जाए तो। बाकी खुश तो दिल्ली के नई सी एम अतिशी भी होगी। केजरीवाल जी ने रिज़ाइन किया है और नए सी एम आ गए हैं। मेरे लिए जब अनाउंसमेंट हुई तो शॉकर था, मुझे उम्मीद थी कि वो अपनी वाइफ को बनाएंगे, पर उन्होंने पार्टी वर्कर बनाया। This means उनको पार्टी वर्कर ज़्यादा इंप्रूव लगते हैं। हरियाणा इलेक्शन आ रहे हैं तो भाई तैयारी तो जोर शोर से चल रही है। अगर इलेक्शन की बात करके चले तो फरवरी दो हज़ार पच्चीस में प्लान्ड है, तब तक यही सीएम रहेंगे। बट आपके लीडर की बात करके चले तो वो तो कहते हैं अक्टूबर नवंबर के अंदर फिर से री इलेक्शन होने चाहिए। बाकी हरियाणा में भी सुनने में ये आ रहा है कि आम आदमी पार्टी का थोड़ा बोलबाल चल रहा है। कमेंट सेक्शन में बताना आपके हिसाब से क्या है, सही है या फिर नहीं है। अगर हमारी फाइनेंशियल मिनिस्टर की बात करके चले तो उनका कहना है कि इन्वेस्टर्स केयरफुल हो जाओ, इक्विटी मार्केट सब में ध्यान से पैसा लगाया करो। थोड़ी सी कहानी फिशी लग रही है, पीछे कुछ टाइम से यही ट्रेंड आ रहा है जहां थोड़ी थोड़ी वार्निंग दी जा रही है कि ध्यान रखो, ध्यान रखो, ध्यान रखो। क्या कुछ ऐसी बातें हैं जो हमको नहीं पता है, इन लोगों को पता है? बाकी इंडिया की बात करके चले तो इंडिया का जो ग्लोबल IPO का शेयर है दो हज़ार चौबीस के अंदर वो पच्चीस परसेंट है। मतलब पूरी दुनिया के अंदर जितने IPO आए हैं इंडिया ने पच्चीस परसेंट के आसपास होल्ड करे हैं, मतलब इतने ज़्यादा आईपीओ निकले हैं। एक सौ अठहत्तर IPO डेब्यू करे हैं दो हज़ार चौबीस के अंदर। चाइना जैसी कंट्रीज में भी एक सौ तीन नंबर है, यूएस के अंदर इक्कीस है और यूके के अंदर बाईस है। जस्ट कंपैरिजन कर लो कि भाई कितना बड़ा डिफरेंस है। बाकी एसएमई आईपीओ तो भाई ये सट्टा बन गया है, मतलब IPO निकले मल्टीपल एक्स आपको मल्टीपल दिखाई दे रहा है, जाके थोड़ा सा इन्वेस्ट कर दो, लॉट मिल गया तो बेच खाओ, बस प्रॉफिट कमाओ। बाकी इंडिया के होलसेल इन्फ्लेशन की बात करके चले तो वो भी घटता हुआ दिखाई दिया है, one point three one percent पहुंच गया है अगस्त के महीने के अंदर, जो कि एक अच्छी चीज़ है, इंप्रूवमेंट दिखाई दे रही है।
बाकी मार्केट की बात करके चले तो आप देख सकते हैं मार्केट का हाल कैसा रहा, कौन रहा ऊपर कौन रहा नीचे। और इसी के साथ में आज की Business News खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा आया होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट करना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, खुदा हाफिज, गुड मॉर्निंग आफ्टरनून जब भी वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।